मुझे लगता है वहीं से कोई रास्ता निकलता है जब हम सकारात्मक सुझाव देते हैं बिना आलोचना के। जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं, महामारी अधिनियम के तहत सरकार को यह, शासन को यह अधिकार हासिल है कि वह उस महामारी के चिकित्सा के लिए होने वाले व्ययों का अधिकतम क्या अमाउंट होगा इसका निर्धारण कर सकती है। यह उसको कानून अधिकार देता है। मैं नवीन जी से कहूँगा, ये कैपिंग करवा दीजिए प्राइवेट सेक्टर हॉस्पिटल्स में। चाहे दो चार तरह के हॉस्पिटल हैं, ए वन, ए टू और A three, A four. A one, A two को एक साथ ले लीजिए, ए थ्री, ए फोर को एक, एक साथ ले लीजिए। तय कर दीजिए विशेषज्ञों से बात करके पांच हजार, छह हजार, सात हजार रुपया प्रतिदिन ऊपर वालों का और पांच हजार के आसपास नीचे वालों का कर दीजिए। इस भय से आदमी मुक्त हो जाएगा कि मान लो मैं भर्ती हो गया इस निजी अस्पताल में, तो जब निकलूँगा तो क्या बवाल होगा, दूसरा कोरोना पीछे पड़ जाएगा, एक से बचूँगा तो घर मकान बेचूं। ये सरल उपाय है, आराम से हो सकता है।